फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आंवले के टेस्टी मुरब्बे की रेसिपी। मुरब्बे की रेसिपी तो मैंने पहले भी आपके साथ शेयर की है, लेकिन आज की रेसिपी थोड़ी अलग है, क्योंकि आज मैं बनाने जा रही हूँ आंवले का मसालेदार और चटपटा मुरब्बा, जिसका स्वाद आपको बहुत पसंद आएगा। आंवला हेल्दी होता ही है, साथ ही साथ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा आपको। तो फिर आइए बिना देर किए आंवले का मुरब्बा बनाना शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं बबली, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं अपने चैनल Babli Pandey kitchen में।
तो मुरब्बा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक किलो फ्रेश आंवला लिया है। सबसे पहले आंवले को हमें प्रिक करना है। तो देखिए, ऐसे बड़े साइज का आंवला लीजिएगा जब भी मुरब्बा बनाना हो। ये कम कसैला होता है और इसका स्वाद भी अच्छा होता है। तो इसे प्रिक कर लेते हैं अब। तो इसके लिए मार्केट में प्रिक करने वाला एक मिलता भी है, नहीं तो ये जो घर में फॉर्क होता है ये तो सबके घरों में आसानी से मिल जाता है, इससे ही हम इसे प्रिक कर लेंगे। मतलब कि आंवले में पास-पास में ही ऐसे छेद करना है। तो इस तरह से नीचे सरफेस पर रख के आंवले को एक हाथ से पकड़ लें तो ईजिली हो जाएगा। और एकदम ये अंदर तक करना है, जैसे बीच तक टच होना चाहिए। तो ऐसा करने से ही मुरब्बा अच्छा बनता है और रसीला बनता है। बस ऊपर ऊपर से नहीं करना है, ऐसे दबाते हुए करें। तो देखिए, सारे आंवले को मैंने ऐसे ही प्रिक कर लिया है। और अब ये आंवला जो है देखिए चारों तरफ से अच्छे से प्रिक हुआ है। तो हमें ऐसे ही करना है, बहुत ज़्यादा भी नहीं करना है, लेकिन पास-पास में प्रिक होना चाहिए। तो अब मुरब्बा खाने में कसैला ना लगे, इसके लिए हम एक प्रोसेस करेंगे जो कि बहुत इजी है। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक बर्तन में पानी, जिसमें कि आंवले को हम भिगा के रखेंगे। और एक पीस लगभग एक से डेढ़ इंच के बराबर मैंने लिया है फिटकरी। आपको किसी भी ग्रॉसरी शॉप में इजीली मिल जाएगा। और फिटकरी डालने से पानी में जब हम आंवला भिगाएंगे तो उसका सारा कसैलापन निकल जाएगा और मुरब्बा जो है टेस्टी बनेगा। लेकिन फ्रेंड्स, आप ये मत सोचिएगा कि उसके न्यूट्रिशन भी निकल जाएंगे, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा। आंवले का जो न्यूट्रिशन है वो बना रहता है। तो ऐसे भिगा के हम इसे 10 से 12 घंटे के लिए छोड़ देंगे और मुरब्बा हम उसके बाद बनाएंगे। तो इसे ढक देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने पूरे 10 से 12 घंटे के लिए, पूरे रात के लिए इसे भिगा के छोड़ दिया था और अब ये एकदम से मुरब्बा बनाने के लिए तैयार है। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं एक बर्तन में। और मैंने धो लिया था उसे, फिटकरी वाले पानी से निकाल के एक दो बार साफ़ पानी से धो लिया है और अब इसे हम अलग रख लेंगे।
तो मुरब्बा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़े से बर्तन में आंवला लिया है और आप मुरब्बा बनाने के लिए हमेशा कोई डीप बर्तन ही ले जिससे कि वो अच्छे से पके। अब इसमें हम डालेंगे चीनी। तो एक किलो आंवला के लिए मैं एक किलो चीनी इसमें डाल रही हूँ, मेज़रमेंट का ध्यान रखिएगा। और साथ ही साथ हाफ कप पानी डालेंगे जिससे कि नीचे से वो जले ना। पानी हमें थोड़ा ही डालना है, लेकिन थोड़ा सा डालना इसलिए ज़रूरी है कि नीचे से जलेगा नहीं। फ्लेम को ऑन कर देंगे और अब इसे एक बार हम ऐसे मिक्स कर लेंगे। तो अभी देख सकते हैं चीनी मेल्ट नहीं हुई है, तो धीरे-धीरे लो फ्लेम पे मेल्ट होने देंगे, छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए। आप चाहें तो इसमें चीनी की जगह पे आप गुड़ भी डाल सकते हैं और गुड़ के मुरब्बा की भी रेसिपी है मेरे चैनल पे, तो आप उस तरीके से गुड़ भी ऐड करके बना सकते हैं। तो अब थोड़ा-थोड़ा मेल्ट होने लगा है तो इसे मिला लेंगे और बस अब हम मीडियम फ्लेम पे मुरब्बे को पकने देंगे। यहाँ पे चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और 15 मिनट हो चुके हैं। इसे हम एक बार चला लेंगे ऐसे। मैंने फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखा है। बीच-बीच में मैं आपको टाइम बताते रहूँगी और मुरब्बा बनाने में टाइम को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, तभी परफेक्ट मुरब्बा बनेगा और वो बिल्कुल भी पूरे साल तक ख़राब नहीं होगा। तो यहाँ पे हम बना रहे हैं मसालेदार चटपटा मुरब्बा। तो इसके लिए हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मैं डाल रही हूँ दो इंच के बराबर दालचीनी, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और दालचीनी बहुत फ़ायदेमंद होता है, इसीलिए डालेंगे। और छोटी इलायची डालेंगे तीन, अगर बड़ी इलायची डाल रहे हैं तो बस दो ही डालिएगा। सात से आठ डालेंगे लौंग और मैं थोड़े से केसर के धागे भी डाल रही हूँ। इसकी तासीर गर्म होती है, ठंड में खाना चाहिए। साथ ही साथ इससे कलर भी बहुत अच्छा आता है। तो आप ऐसे दो चुटकी के बराबर इसमें डाल दीजिए और हम इसे मिला देंगे और ऐसे ही पकाएंगे। दालचीनी को बाद में निकाल लेंगे पकने के बाद, क्योंकि उसका फ्लेवर बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, तो ज़्यादा देर नहीं रखना है इसमें। तो ऐसे ही बीच-बीच में मैं दिखाती रहूँगी। और यहाँ पे कलर थोड़ा-थोड़ा चेंज आपको लगेगा क्योंकि 35 मिनट्स हो चुके हैं और इस टाइम पे आंवला जो है थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है। तो बस इसका चाशनी थोड़ा सा पतला रह जाता है, तो चाशनी गाढ़ा होने तक हमें पकाना है। और ये देखिए दिख रहा है ना ट्रांसपेरेंट सा, और ऐसे मैं स्पून से दबा के दिखा रही हूँ तो आंवला जो है सॉफ्ट हो चुका है। तो ऐसे ही अभी हमें आधा घंटा और लगेगा इसे पकाने में। थोड़ा कलर डार्क होना चाहिए और इसकी चाशनी जो है गाढ़ी, चाशनी गाढ़ी बनाएंगे तभी वो साल भर ख़राब नहीं होगा। और मुरब्बे के स्वाद को बढ़ाने के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ one teaspoon black pepper powder. सर्दी खांसी में आराम दिलाता है, ब्लैक पेपर का सेवन करना चाहिए। साथ ही साथ मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून भुना जीरा पाउडर। जीरा को भून के उसका पाउडर बना लीजिए।
और हाफ टी स्पून डालेंगे काला नमक। काला नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा कम ज़्यादा भी आप कर सकते हैं। और इस तरीके से ये मुरब्बा बन जाएगा मसालेदार और चटपटा सा। तो बहुत ही पसंद आएगा फ्रेंड्स, आप ज़रूर इस तरह से ट्राई करिएगा। ये काफ़ी टेस्टी और काफ़ी हेल्दी होता है। यहाँ पे मुरब्बे को पकते हुए एक घंटे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं इसका कलर भी डार्क दिख रहा है। तो जो हमने दालचीनी डाला था वो यहाँ पे निकाल देंगे, ज़्यादा देर छोड़ेंगे तो उसका फ्लेवर और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, तो उतना अच्छा नहीं लगेगा। और ये देखिए कलर दिख रहा है ना, बहुत ही अच्छा। ठंडा होने के बाद और भी ज़्यादा ये गाढ़ा होता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, मुरब्बे का कलर बहुत ही अच्छा आया है, एकदम ट्रांसपेरेंट सा हुआ है। स्पून से ऐसे दबा के देखेंगे तो बहुत अच्छा सॉफ्ट हो चुका है। और इसका चाशनी भी मैं आपको दिखा रही हूँ। तो लगभग एक घंटे से पाँच मिनट ज़्यादा ही मैंने पकाया था इसको। और देखिए चाशनी पतली दिख रही है, लेकिन ठंडा होने के बाद ये गाढ़ी हो जाती है। तो इस हिसाब से ही हमें बस एक घंटे के बाद फ्लेम को ऑफ कर देना है और अगले दिन फिर चेक करेंगे, अगर थोड़ा सा पतला लगे तो फिर पका सकते हैं। तो एक ही बार में ज़्यादा पकाएंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा चाशनी गाढ़ा सा हो जाता है, तो उतना हमें नहीं रखना है। तो यहाँ पे हम इसे कवर कर देंगे, थोड़ा सा खोल के रखेंगे जिससे कि इसका स्टीम जो है निकलता रहे और ठंडा होने देंगे। और पूरी तरह से यहाँ पे मुरब्बा ठंडा हो चुका है और ठंडा करने के बाद ही मुरब्बे का असली स्वाद आता है, वो अंदर तक चाशनी को एब्जॉर्ब कर लेता है। और यहाँ पे देख सकते हैं कलर और भी ज़्यादा डार्क हो गया है, क्योंकि आंवला है तो अगले दिन और ज़्यादा ये कलर इसका डार्क होता है। और टेक्सचर देखिए फ्रेंड्स, वाह, बहुत ही परफेक्ट टेक्सचर आया है। और इसकी जो चाशनी है एकदम हनी की तरह है। तो इस तरीके से जब आप बनाएंगे तो पूरे साल स्टोर करेंगे, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो इस तरह से हमारा चटपटा और मसालेदार मुरब्बा बनके तैयार हो गया है। इसका स्वाद आपको बहुत पसंद आएगा। तो मेरे कहने से एक बार इस मुरब्बे को ज़रूर ट्राई करिएगा, आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। तो आज का वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगे तो लाइक और शेयर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करिएगा। फिर से मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।